अस्सलाम वालेकुम माय लवली व्यूअर्स फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए मिनटों में बनने वाला चटपटा, हेल्दी और टेस्टी आंवला और हरा धनिया के चटनी लेकर आए हैं, जो मिनटों में बन जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हरा धनिया को साफ़ कर लेना, अच्छे से धो लेना है, उसे ग्राइंडिंग जार में डाल देना है। लहसुन की कलियाँ लेना है, अदरक ले लेंगे, इसमें डाल देना है हरी मिर्च। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से आंवला को इस तरीके से बारीक कट करके डाल देना। हमने एक आंवला लिया है, इसमें एक चम्मच ज़ीरा डाल देना है और पानी डाल देंगे। अब इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। जो बाकी का हरा धनिया भी बचा हुआ है उसे डाल देना है, क्योंकि जार में एक साथ पूरा पिसता नहीं है जल्दी से। नमक डाल देंगे, थोड़ा सा और पानी इसमें हमें ऐड करना है। आपको चटनी का जितना थिकनेस रखना उसी हिसाब से पानी ऐड कीजिए। अब इसे फिर से अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, एकदम स्मूथ पेस्ट रेडी करना है। तो देखिए हमारा चटनी अच्छे से पिस गया है। अब इसे हमें दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करना है। इसमें एक चीज़ डालना है जिससे क्या होगा, आपका जो चटनी का सेल्फ लाइफ है बढ़ जाएगा। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं फ्रीज़ में, पंद्रह से बीस दिन तक ख़राब नहीं होगा। विंटर में आप इस तरीके से चटनी बना के रखिए और उसके बाद कुछ भी बनाइए, पराठा बनाइए, खिचड़ी बनाइए, पकौड़ा बनाइए, आप उसके साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच सरसों तेल, इससे आपके चटनी का सेल्फ लाइफ बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस प्रोसेस से आप एक बार ज़रूर चटनी ट्राई कीजिए, उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आएगा। आप इसको पकौड़ा के साथ, पराठा के साथ, चिकन फ्राई के साथ, कबाब के साथ, खिचड़ी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ लाइक कीजिए।